Hello friends, this is Mohan, welcome to Digitech education. And बात कर रहे थे filtration की कि आखिर में filtration क्या होता है। प्रीवियस वीडियोस में हम डिस्कस कर चुके थे स्क्रीनिंग क्या होता है, sedimentation क्या होता है, sedimentation विद कोगुलेशन की हम बात कर ली थी, और जो फोर्थ स्टेप है हमारी वो है दोस्तों filtration. इसके बारे में आज हम लोग देखेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि आखिर में filtration होता क्या है। तो दोस्तों filtration एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें कि जो ग्रेनुलर मटेरियल होता है उससे हम वाटर को पास कराते हैं। ठीक है, क्या बोला मैं? ग्रेनुलर मटेरियल से वाटर को पास कराने की प्रोसेस को ही filtration कहते हैं। अब वो जो ग्रेनुलर मटेरियल होता है ना दोस्तों, उसको हम लोग फिल्टर बोलते हैं। ठीक, फिल्टर क्या होता है, कितने टाइप के फिल्टर होते हैं, इसके लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो बना रखी है ऑलरेडी, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन या फिर आई बटन में मिल जाएगी, आप उसको देख लें। लेकिन बेसिक सी जानकारी के लिए ये वीडियो आपके लिए सफिशिएंट होगा। ठीक, तो मेरे ख्याल से filtration आपको क्लियर हो गया होगा कि filtration एक ऐसी प्रोसेस है जिसके अंदर मैं हमारे जो वाटर है जो कि sedimentation विद कोगुलेशन से हमारे पास आ रहा है या फिर sedimentation से आ रहा है, उसको मैं पास कराता हूँ ग्रेनुलर मटेरियल के बेड से। तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं क्या, filtration. डेफिनेशन में आपके सामने लिखी रखी है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मैं बात करता हूँ कि आखिर में हम filtration कराते क्यों हैं। ठीक है, filtration क्या होता है ये मैंने आपको क्लियर कर दिया, लेकिन उससे पहले हमको जो पता होना चाहिए वो ये बात है कि why we need filtration. Filtration की ज़रूरत क्यों लगी हमको, क्यों करा रहे हैं filtration, क्या sedimentation से हमारा काम नहीं हो रहा था? तो दोस्तों मैं यहाँ पर बताना चाहूँगा कि जब हमको वाटर को ट्रीटमेंट करते हैं या वाटर को प्यूरिफाई जब कराना होता है तो हम पहले स्क्रीनिंग प्रोसेस कराते हैं, वहाँ पर लार्ज हमारे जो फ्लोटिंग मटेरियल थे वो रिमूव हो जाते हैं। फिर sedimentation करा है जिसमें क्या होता है कि जो हमारे सस्पेंडेड इम्प्योरिटीज थी वो रिमूव हो जाती है, जो sedimentation में इम्प्योरिटीज रिमूव नहीं हो पा रही थी वो क्या करते थे, उसका कोगुलेशन करा देते थे, तो वो वहाँ पर कुछ रिमूव हो जाती है। अब जो कोगुलेशन में भी नहीं रिमूव हो पाई ना, उसको हम यहाँ पर filtration के अंदर करवाते हैं, जिससे कि फिल्टर मटेरियल में वो जो इम्प्योरिटीज रह गई थी बहुत ज़्यादा ही जो फाइन थी वो रिमूव हो जाएगी। ठीक है, तो क्या बोला मैं filtration क्यों कराता हूँ, टू रिमूव बैक्टीरिया हो गया, कलर, टेस्ट, ऑर्डर और फाइन सस्पेंडेड पार्टिकल्स को रिमूव कराने के लिए मैं filtration process को करा रहा हूँ। ठीक, और क्या होगा, filtration कराने के बाद मुझे एक क्लीन वाटर या क्लियर वाटर देखने को मिलेगा जो कि मैं कंज्यूम कर सकता हूँ। किसके बाद एक और प्रोसेस होगी, डेट is chlorination या फिर स्टेरिलाइजेशन। उसके बाद उस वाटर को हम लोग यूज में ले सकते हैं। ठीक।
तो मेरे ख्याल से दोनों पॉइंट आपको क्लियर हो गए होंगे कि filtration क्या होता है। फिर मैंने बात करी filtration हम लोग क्यों कराते हैं। अब आपके दिमाग में एक चीज़ आ रही होगी कि वो कौन सी मशीन है जिससे हम filtration कराते हैं। दोस्तों वो कुछ नहीं है, मैंने आपको बताया ग्रेनुलर बेड जो होता है, क्या बोला, ग्रेनुलर मटेरियल होता है। अब ग्रेनुलर मटेरियल क्या होता है ये मैं अभी आपको एक्सप्लेन करूंगा। दोस्तों ग्रेनुलर मटेरियल अरेंजमेंट होता है हमारा कोर्स सैंड का, फाइन सैंड का और कुछ अदर मटेरियल्स होते हैं उनका। मैं अभी आपको फिगर दिखाऊंगा। और इन सब के जो कॉम्बिनेशन होता है, जो ग्रेनुलर मटेरियल का जो कॉम्बिनेशन होता है, इसको हम फिल्टर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फिल्टर बोलते हैं। अब आप बोलेंगे फिल्टर क्या होता है, तो फिल्टर जो अभी मैंने आपको बताया कि जो ग्रेनुलर मटेरियल का जो कॉम्बिनेशन है उसको हमने नाम दिया फिल्टर। और फिल्टर मेरे दो टाइप का होता है, एक होता है स्लो सैंड ग्रेविटी फिल्टर और दूसरा मेरा होता है रैपिड सैंड ग्रेविटी फिल्टर। ठीक है, इनके बारे में आपको डिटेल में जानना हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, वहां पर आप देख लें, वरना फॉर engineering पर्पस के लिए या engineering chemistry में ज़्यादा इसका रोल नहीं है। ठीक है, Environmental Engineering जब आप पढ़ेंगे तब आपको इस पर ज़्यादा जोर देना पड़ेगा। ठीक, तो सिंपल सा मैंने बताया क्या फिल्टर दो टाइप के होते हैं, स्लो सैंड ग्रेविटी फिल्टर और रैपिड सैंड ग्रेविटी फिल्टर। मैंने बहुत डिटेल में इनका डिस्कशन किया है, अगर आप इच्छुक है जानने के तो देख ले, अदरवाइज कोई ज़रूरत नहीं। ठीक, तो ये सिंपल सी बेसिक सी जानकारी थी filtration से रिलेटेड जो कि मैंने आपके साथ शेयर करी है। दोस्तों एक बार कंक्लूड करता हूँ, आपके सामने लिख कर लाया हूँ कि आखिर में filtration क्यों यूज़ करते हैं। तो हमने बात करी filtration बैक्टीरिया को, कलर को, टेस्ट को, ऑर्डर को और फाइन सस्पेंडेड इम्प्योरिटीज जो हमारी sedimentation विद कोगुलेशन से नहीं हो पा रही थी या नहीं रिमूव हो पाई थी, उनके लिए हम लोग करते हैं। सेकंड बात है filtration होता क्या है, वो मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ। नेक्स्ट अगर है कि जो पोरस मटेरियल है used in the filtration medium, या जो फिल्टर के अंदर जो हमारे पोरस मटेरियल होते हैं वो क्या होते हैं, तो वो हमारे होते हैं दोस्तों कि वो हमारे क्या क्या हो सकते हैं, सैंड हो सकते हैं, कोर्स सैंड हो सकते हैं, ये हो सकते हैं। और जो मटेरियल है या जो इक्विपमेंट वहाँ पर हम यूज़ करते हैं उसको हम फिल्टर बोलते हैं। और फिल्टर हमारे दो टाइप के होते हैं, slow sand gravity filter and rapid sand gravity filter. यहाँ पर एक ही एग्जाम्पल है, एक और है रैपिड सैंड ग्रेविटी फिल्टर। ठीक है, मेरे ख्याल से filtration भी अब आपको क्लियर हो गया। कोई डाउट, कोई कंफ्यूजन हो तो डिस्क्रिप्शन में सोशल मीडिया की लिंक्स दिए, वहाँ पर आप हमसे जुड़ सकते हैं। एंड नोट्स के लिए हमारी वेबसाइट पर ज़रूर विजिट करें। तो दोस्तों thank you for watching this video. Next video में हम बात करेंगे स्टरलाइजेशन की। And I hope you are enjoying the video series. तो कमेंट करके ज़रूर बताइए।